अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं शमा और हाज़िर हूं एक नई वीडियो के साथ। आज मैं अपने व्यूअर के साथ browni cake की रेसिपी शेयर करूंगी। तो चलिए वक्त को ज़ाया किए बगैर रेसिपी स्टार्ट करते हैं। केक बनाने के लिए मैदा लेंगे हम 230 ग्राम, कुकिंग ऑयल लेंगे 280 ग्राम, Coco powder लेंगे 50 ग्राम, अंडे लिए 7, शुगर लेंगे 280 ग्राम, Baking powder लेंगे 2 टीस्पून, वनीला एसेंस लेंगे हाफ टी स्पून। तो सबसे पहले हम मोल्ड को रेडी कर लेंगे। बटर पेपर लेंगे, मोल्ड के हिसाब से इसे काट लेंगे। बटर पेपर लगा के ऑयल से इसे ग्रीस कर लेंगे, साइडों से भी ग्रीस कर लेंगे। ये मोल्ड हमारा रेडी हो गया, इसे हम साइड पे रख देंगे। बाउल लेंगे एक, इसमें अंडे तोड़ के डालेंगे। व्यूअर्स, बेकिंग में जब भी आप अंडे यूज़ करते हैं हमेशा सेपरेट बाउल में तोड़ के डालें। ये मैं पहले भी बहुत दफ़ा बता चुकी हूँ कि अगर एक अंडा ख़राब हो तो आपके बाकी सारे अंडे भी ज़ाया हो जाते हैं। तो हमेशा सेपरेट बाउल में तोड़ के चेक करके फिर डालें। शुगर डाल देंगे इसमें। घर में व्यूअर्स जो नॉर्मल दानेदार चीनी इस्तेमाल होती है मैंने वही यूज़ की है। अब इसे इतनी देर के लिए बीट करेंगे कि ये फ्लफ़ी हो जाए और साइज़ में डबल हो जाए। 4 मिनट के लिए हम बीट करेंगे। 4 मिनट में ये फ्लफ़ी हो जाते हैं। आप हैंड विस्क से भी कर सकते हैं, लेकिन उससे टाइम ज़्यादा लगता है। ये देखें व्यूअर्स जी, फ्लफ़ी हो चुका है, कितना क्रीमी टेक्सचर है इसका। यहाँ पे इसमें ऑयल डाल देंगे। मैंने कुकिंग ऑयल लिया है, आप कोई भी वेजिटेबल ऑयल इसमें यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसमें खुशबू ना हो। ऑयल एक ही दफ़ा नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। थोड़ा थोड़ा ऑयल डालते जाएंगे और साथ में इसे मिक्स करते जाएंगे। सारा ऑयल डाल दिया मैंने, एक दफ़ा इसे बीटर से घुमा लेंगे। ओवर बीट यहाँ पे नहीं करेंगे हम। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है, इसे साइड पे कर देंगे। यहाँ पे हम अपने ड्राई Ingredients लेंगे। मैदा लिया मैंने, इसमें Baking powder डाला है, Coco powder डाल देंगे, इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें मैदा डालेंगे और इसे स्टेनर से छान के डालेंगे, क्योंकि Coco powder और मैदा जो होता है उसमें गुठलियाँ बन जाती हैं। इसे हम 2 पोर्शन में डालेंगे छान के, एक ही दफ़ा नहीं डालेंगे। इससे ये एरी भी हो जाता है। ये देखिए एंड पे इसमें गुठलियाँ होती हैं। इसे मिक्स करेंगे। आप व्यूअर्स स्पैचुला से भी कर सकते हैं, लेकिन मैं हमेशा हाथ से करती हूँ, क्योंकि हाथ से ज़्यादा इजीली हो जाता है और हमें अंदाज़ा हो जाता है कि इसमें कोई गुठली तो नहीं। बाकी मैदा भी छानेंगे, छान के इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे बहुत ही हल्के हाथ से मिक्स करना है, ओवर बीट इसे नहीं करेंगे। हाथ को खोल के मिक्स करेंगे। और ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब इसमें वनीला एसेंस डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। वनीला एसेंस का कोई फंक्शन नहीं होता, ये सिर्फ अंडों की स्मेल को ख़त्म करने के लिए डाला जाता है। Coco powder डालो तो इसमें ना भी डालें तो कोई मसला नहीं। अब जो मोल्ड हमने पहले से रेडी करके रखा था उसमें डाल देंगे।
इसे हल्का सा टैप करेंगे। प्री हीटेड ओवन में इसे 180 डिग्री पे हम 35 से 40 मिनट के लिए बेक करेंगे। और ये देखिए केक हमारा अच्छी तरह से बेक हो चुका है। इसे थोड़ी देर के लिए हम रेस्ट देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए, फिर हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तब तक हम गनाश रेडी कर लेते हैं। Chocolate लिए मैंने 300 ग्राम, 150 ग्राम इसमें क्रीम लेंगे। माइक्रोवेव में इसे माइक्रोवेव करेंगे हम 30 सेकंड के लिए और इसे मिक्स करेंगे। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। और ये देखें वही गनाश रेडी हो चुकी है। इसे हम सेट होने के लिए फ्रिज में रख देंगे। केक को डीमोल्ड करेंगे। नाइफ से हम इसकी साइडें हटा लेंगे। बटर पेपर इसका रिमूव कर देंगे और इसके ऊपर वाला अनइवन पोर्शन जो है इसको हम रिमूव कर देंगे। इसको लेयर में कट कर लेंगे। इसकी दो लेयर कट करूँगी मैं। गनाश हमारी अच्छे से सेट हो चुकी है। इस पर गनाश लगाएंगे, इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। गनाश लगाने से पहले व्यूवर्स मैंने Condensed मिल्क में थोड़ा सा पानी डाल के मिक्स करके वो इस पर लगाया था। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर लगाना चाहें तो ठीक है, अदरवाइज़ ना लगाएं। दूसरी लेयर रखेंगे। इस तरह से मैंने Condensed मिल्क में पानी डाल के इसे मिक्स कर लिया था। इससे एक अच्छा सा फ्लेवर आता है। इसको हम हल्के से स्प्रेड करके ऊपर स्पैचुला से अच्छी तरह से हम इसे स्प्रेड कर लेंगे। इसके ऊपर गनाश लगा लेंगे। गनाश लगा के इसे स्पैचुला से स्प्रेड कर लेंगे। इस तरह से अच्छे से फैला लेंगे। पहले नाइफ से घुमा के हम अच्छी तरह से इसे सेट कर लेंगे। साइडों पे लगा लेंगे। गनाश को फ्रिज में रखने से ये अच्छे से सेट हो जाती है और इजीली लग जाती है। स्क्रैपर से इसे नीट कर लेंगे अच्छे से। और डिज़ाइनिंग वाले स्क्रैपर से व्यूअर्स हम ऊपर से भी डिज़ाइनिंग कर लेंगे इस तरह से। और स्क्रैपर से हम साइडों पे भी डिज़ाइन बना लेंगे।
केक हमारा नीट हो गया, इसे साइड पे कर देंगे। गनाश थोड़ी सी मैंने बाउल में निकाली है। इसमें Coco powder डालेंगे एक चम्मच, इसे छान के डालेंगे। इससे थोड़ी सी ये हार्ड हो जाएगी, अच्छे से सेट हो जाएगी। और इसे आप जो भी डिज़ाइन बनाना चाहें इस पर बना सकते हैं। मैं इस पर फ्लावर बनाऊंगी। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे चम्मच से। ये नोज़ल लिया मैंने, बैग में डालेंगे और इसमें गनाश डालेंगे पाइपिंग बैग में। और इसे हम इस तरह से डिज़ाइन बना लेंगे केक पे। इजीली इसे फ्लावर बन पा रहे हैं। आप कोई भी डिज़ाइन इसे बना सकते हैं। और मेरे पास वाइट पर्ल है, ये हम इस पर सेट कर देंगे इस तरह से। ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है इस तरह से। और ये browni cake हमारा रेडी हो गया है। मेरा तो ये बहुत ही फेवरेट है, बहुत पसंद है मुझे। और किस किस को browni cake पसंद है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब हम इसकी कटिंग करते हैं। ये देखें व्यूअर्स। और व्यूअर्स आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फीडबैक ज़रूर दिया करें, हमें आपके फीडबैक का इंतज़ार रहता है। अगर वीडियो अच्छी लगी है, इसमें कुछ भी सीखने को मिला है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, फैमिली फ्रेंड और ग्रुप में शेयर कीजिएगा। और इसी तरह की मज़ीद वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ नहीं भूलना। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, दुआओं में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।